जी दोस्तों नमस्कार, आप लोग कैसे हैं? भगवान धनवंतरी से मैं मना रहा हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, बढ़िया होंगे और अपनी सेहत को अच्छी तरह से जी रहे होंगे। दोस्तों ये मेरा जो चैनल ऑफिशियल चैनल है आरोग्य तत्व, इस पे मेरा ये सेकेंड वीडियोज है, आज मैं बना रहा हूँ। कहीं से फुर्सत से टाइम निकालनी पड़ेगा, अब तो हमें टाइम निकालनी ही पड़ेगी भाई, क्योंकि लोगों के पास रहना है तो अलग से और मेहनत करनी पड़ेगी। तो चलिए कोई बात नहीं है, मेहनत तो दुनिया का एक समझिए कि रास्ता ही है सफल होने का, और डरना भी नहीं चाहिए, मैं इसे डरता भी नहीं हूँ। तो दोस्तों मैं बात करना चाहूँगा आज वायरस के बारे में कि वायरस क्या है, क्योंकि वायरस से आप देखे हैं कि कितने लोग मारे गए, क्या क्या हुआ, बहुत ज़्यादा कहानियाँ बनी, कहीं झूठी कहानियाँ, कहीं सच्ची कहानियाँ, अब क्या कहा जाए। तो इधर देखा गया है कि केवल वायरस वायरस वायरस, वो मारे गए, कितना का परिवार बिखर गया, लोग बर्बाद हो गए, बिजनेस चली गई, जॉब चली गई, सारा कुछ सिमट के रह गए। लोग इतना डर गए, इतना डर गए कि मैं बता नहीं सकता हूँ। आप तो देख ही रहे हैं सब लोगों की क्या स्थिति रही है। कुछ तो भ्रांतियाँ फैलाई गई और कुछ लोग बिना मतलब के इस चीज़ में इन्वॉल्व हो करके इसे इतना फैला दिया गया, यानी कहा जाता है ना कि तिल से ताड़ कर देना, लंबा खींच देना, ये स्थिति हुई। तो चलिए मैं बात करता हूँ वायरस। वायरस क्या है एक शब्द में जानते हैं। देखिए वायरस एक ऐसा, माने आप उसको कह सकते हैं कि ऐसी नॉन लिविंग और लिविंग ये दोनों नहीं है। ये है क्या कि ऐसी कहीं पे पड़ा हुआ है तो ये नॉन लिविंग है, और कहीं भी जीव में चला गया तो ये लिविंग बिहेवियर करता है। यानी लिविंग यानी जो जीव है और नॉन लिविंग जो जीव नहीं है, ये दोनों के बीच की एक कड़ी है। अब देखिए हम कैसे समझते हैं कड़ी है। जैसे मान लिया हम वायरस को एक चने के बराबर मानते हैं कि एक चना एक सीड्स होती है, और वायरस को भी मैं एक एग्जांपल रखता हूँ कि एक तरफ से वायरस हुई, इधर एक चना हो गया। अब देखिए वायरस एक आरएनए या डीएनए, यानी दो दो एक ही चीज़ रहती है, ऐसा नहीं है। जैसे जीव में होता ना, जो जीव होते हैं वो आरएनए और डीएनए दोनों होते हैं। इसमें केवल चाहे तो आरएनए होगी चाहे डीएनए होगी। तो आरएनए डीएनए एक न्यूक्लियस केंद्र होती है और इसकी एक कोडिंग होती है, प्रोटीन की कोडिंग बनी होती है। जैसे जीव का जो बॉडी बनी होती है वो सेल से बने होते हैं, लेकिन इनकी क्या होती है, प्रोटीन से इनकी कोडिंग बनी रहती है, बाहरी परत।
अब स्थिति क्या है कि अगर ये ऐसे ही कहीं पे हैं तो समझो कि मरे के समान है, कुछ भी इनमें जान नहीं है। लेकिन ज्यों जीव में प्रवेश करते हैं तो ये मल्टीप्लाई करने लगते हैं, यानी जीव से न्यूट्रिशंस लेकर के अपने आप को मल्टीप्लाई करते हैं, बहुत तेज़ी से करते हैं। तेज़ी से क्यों करते हैं? क्योंकि जो जीव है ना, इसमें रचना होती है, आँख, नाक, मुंह, कान, ये सब सब चीज़ के, लेकिन इनकी वो ऐसा कुछ रचना है नहीं, तो इसलिए बनने में इनको देरी नहीं लगती है, बहुत जल्द ही ये ग्रोथ करने लगते हैं, मल्टीप्लाई करने लगते हैं। तो हम चने उदाहरण लिए थे कि एक चना है और एक आपका वायरस। अब देखो चना को देखिए कि एक अगर कोडिंग इसकी छिलका को हटा दिया जाए और कहीं भी किसी जीव में कहीं भी डाल दो, यानी मिट्टी, धूप, पानी में डाल दो, तो ये प्रोडक्शन नहीं करेगी, क्योंकि इसके ऊपर वाली कोडिंग को हम हटा दिए। जस्ट वायरस की अगर ऊपर वाली कोडिंग समाप्त हो जाती है तो कहीं भी मल्टीप्लाई नहीं कर सकती है। दूसरी चीज़ है कि अगर चने को हम भून तल लेते हैं और कहीं भी मिट्टी में या पानी, धूप कितना भी कुछ दोगे ना, तो वो प्रोटेक्शन नहीं करेगी, वो ख़त्म हो जाती है। वायरस को भी अगर हम हीट कर देंगे तो इसकी कोडिंग ख़त्म हो जाती है और ये क्या होगा, ये भी इसकी स्थिति ख़राब हो जाती है, ये मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, यानी इसकी कोडिंग टूटनी चाहिए। कैसे भी इसकी अगर कोडिंग टूट जाती है तो ये मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, सबसे बड़ी चीज़ है। अब हम समझते हैं वायरस। वायरस का मतलब होता है विषाणु और जीवाणु, जो जीव है यानी जीवित है वो जीवाणु, जैसे बैक्टीरिया वगैरह जीवाणु, लेकिन ये क्या है, विषाणु, विष। अब ये विषाणु हमारे बॉडी के अंदर प्रवेश करते हैं तो क्या करते हैं कि हमारे डीएनए को चेंज कर देते हैं, डिसऑर्डर कर देते हैं और खुद का तैयार करते हैं, मैकेनिज्म ये बनाते हैं और बहुत तेज़ी से मल्टीप्लाई करते हैं। स्थिति क्या आ जाती है, जब वायरस आपके अंदर इंटेक करते हैं तो बॉडी के पास डिफेंस मैकेनिज्म होता है इसे बचाने के लिए, हीट, हीट जनरेट करती है, यानी टेम्परेचर को बढ़ाएगी। यानी मेरे इम्यूनिटी सिस्टम क्या करते हैं कि टेम्परेचर को बढ़ाती है और इस, इसकी कोडिंग को ख़त्म करना चाहता है, इसे किल करना चाहते हैं। जस्ट मैं मा-, मानता हूँ एग्जांपल में कि वायरस अभी आपके नाक के पास प्रवेश की, तो ये देखा गया है कि नाक में ज्यों ही वायरस, ए, वो प्रवेश करती है तो जिनके पास हरारत रहती है, यानी जिनके पास ताकत है, जिनकी इम्यूनिटी सिस्टम बहुत ज़्यादा बिल्ड है, बहुत अच्छा है, तो ज्यों ही प्रवेश करेगी तो इसके कोडिंग को ख़त्म कर देंगे। मेरे पास देखिए, मेरे सब जगह हरारत है, मेरे स्किन पे देखिए ना, किसी के स्किन पे कुछ पड़ गया, वो, अ, कोई कीड़े वगैरह या कुछ ऐसे बैठते हैं तो उनकी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, किसी किसी को बहुत कम होती है। इसके मतलब है कि इसमें ज़्यादा हरारत है, जल्दी खुद को रिपेयर भी कर लेते हैं और उसे ख़त्म कर देते हैं।
तो जो ही आपके बॉडी के अंदर प्रवेश करती है तो जैसे जवान युवा है, उसे वायरस देखे का, कहा गया कि उनको कोरोना वायरस हुई और पता भी नहीं चला, वो समाप्त भी हो गई। इसका मतलब हुआ कि उनकी Immunity बहुत तेज़ी से काम कर रही है, उसे पनपने नहीं दिया। क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि वो घुस गया और तुरंत वो मल्टीप्लाई कर लेगा, नहीं, थोड़ी सी टाइम लगती है जब तक पता चला कि इसकी कोडिंग को नष्ट कर दिया, यानी वायरस को ख़त्म कर दिया, इन्हें पता भी नहीं चाहिए, थोड़ी सी फ्लू आई या थोड़ी सी बुखार लगी और फिर कल को ठीक। अब स्थिति कहाँ पे वो ज़्यादा डेंजर हो जाती है कि जब कोई पेशेंट पहले से ही ग्रसित है बहुत सारे बीमारी से, अब उसके अंदर जब प्रवेश करेगी वायरस तो वहाँ पे स्थिति क्या होगी कि वो पहले से किसी किसी बीमारी से लड़े, Immunity उनकी दूसरी बीमारी से लड़ने में लगी हुई है। अब ये अलग से एक फोर्स पड़ जाती है, उनको बोझ पड़ जाती है, तो Immunity उतना बिल्ड नहीं हो पाती, लड़ नहीं पाती है और कभी-कभी उनको दिक्कत हो जाती है, दिक्कत की सामना करनी पड़ती है। अब ये स्थिति में खास करके मैं देखा हूँ और जानते भी और साइंस भी ये कहती है कि जब वायरस इंटेक करती है तो इसका अपना अपना प्रारूप होता है। कुछ वायरस आएगी तो आपके रिस्पिरेटरी सिस्टम यानी आपके लंग्स को प्रभावित करती है, कुछ वायरस आपके देखिए जोड़ जोड़ को प्रभावित करती है। सब तरह के वायरस उनकी अलग अलग प्रकृति के एक फैमिली है। अब इस फैमिली में देखा गया है कि जैसे किसी का चार भाई है तो चार भाई है तो कोई भाई बहुत ज़्यादा खतरनाक होगा, उसी में कोई भाई ईमानदार भी होता है, उसमें कोई भाई साधुवाद भी होता है, कोई भाई पंडित भी होता है। अब स्थिति क्या है कि आपकी सामना किस भाई से हुआ एक अहम रोल रखती है। देखिए महत्वपूर्ण ये बात पे ध्यान दीजिएगा कि आपकी सामना किस वायरस से हुआ, किस भाई से हुआ, है तो फैमिली, लेकिन पर किससे आपका सामना हुआ ये बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। अब जैसे फॉर एग्जांपल में मैं ले लेता हूँ सांप का स्नैक्स, दो स्नैक्स, किसी को स्नैक्स जब काटती है तो कहा जाता है अरे उसे सांप काट लिया। तो अब सांप में कौन सा सांप काटा ये भी महत्वपूर्ण है। जैसे कोई लोग बोल दे कि भाई सांप काट लेता है, अरे ये तो इजी चीज़ है, कुछ भी नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं होता है, टेंशन नहीं लेने की बात है। चलो हम टेंशन नहीं लेते, आपको बाई चांस गेहूँ सांप काट लिया, अरे यार सांप काटा कोई टेंशन नहीं, क्या होगा, मौत हो सकती है। इसी प्रकार अगर आपको डोरवा सांप होता है, जिसे डोरा का कहते हैं, अगर वो काट लिया तो हो सकता है आपको कुछ भी नहीं हो। तो क्या हुआ, लोग सुने कि यार उन्हें सांप काट लिया, लेकिन कौन सा काटा, डोरवा काटा, गेहूँ काटा, क्रैत काटा, ये डिपेंड करता है कि किससे सामना हुई। मेरा इशारा है कि आपके अंदर जो वायरस इंटेक किया है वो किस टाइप से है। यहाँ पे दो प्रॉपर्टीज हम देख सकते हैं, एक तो आपकी Immunity और दूसरा क्या किससे आपको सामना हुई। बाई चांस मान के चलते हैं कि कोई विषैला आदमी यानी खुद इतना वो अल्कोहल पान इतना नशा करता है, उसे बाई चांस कोई सांप काट लिया सिंपल सी, उन्हें कुछ पता नहीं चलेगा भाई, क्योंकि उनकी Immunity इतना बिल्ड हो चुकी है, इतना वो नशा, क्योंकि कोई चीज़ काटती है तो क्या करती है, एक नशा जनरेट करती है और वो ब्लॉकेज कर देती है, खून की थक्के जम जाते हैं और हम डेथ कर जाते हैं, बहुत सारी बात है। लेकिन कुछ कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो अपने आप बॉडी को इस टाइप से बना लिए हैं कि उनको अगर स्नेक्स काट भी लेता है तो कोई दिक्कत नहीं होती है। ऐसा कितना आप कहानी में सुने होंगे, पेपर में भी न्यूज में आते रहती है। कितना आप ये भी सुने होंगे कुछ कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो स्नेक्स, उनको नशा ज़्यादा आती है तो अल्कोहल वगैरह से काम नहीं चलती है, तो स्नेक्स कटाते हैं, रखते हैं, पाल के रखते हैं, तो उनको नशा आती है। सोच लो भाई, एक व्यक्ति इसी पृथ्वी पे है जो स्नेक्स कटाता है अपने खुद को क्या करने के लिए, नशा में लाने के लिए, और एक व्यक्ति को अगर स्नेक काट ले तो उसकी जान निकल जाती है आधा घंटा में। तो कितना अंतर है Immunity का, Immunity का खेल कितना बढ़िया है, आप देख लीजिए। अब हम देखते हैं कि Immunity की बात करते हैं, हम सोचते हैं कि Immunity कैसे बिल्ड होती है। हम अगर घर में रहते हैं कहीं ऐसा जगह पे जहाँ पे अपने आप को बहुत ज़्यादा सेपरेट किए हुए हैं, मेरी बॉडी को अच्छे से ना धूप लगती है, कुछ भी नहीं, Immunity पूरा लो हो जाती है, भले से हमारी शरीर फूल जाए, पूरे बॉडी बिल्ड है, उससे कोई मतलब नहीं है, Immunity स्ट्रॉन्ग नहीं है आपका। उस समय अगर थोड़ी सी भी वायरस वगैरह होगा तो आपको ज़्यादा दिक्कत आने लगती है। लेकिन देखिए जो झोपड़पट्टी नालियों या कहीं देखते हैं ना गड्ढे किनारे वो अपना कुछ तंबू वगैरह था वो फैला के रखते हैं और वहीं पे उनकी जीविका होती है, वहीं पे खाना बना रहे हैं, नाली भी बगल में नाला भी बह रही है, सब कुछ हो रही है। तो अब देखिए इस कहानी में एक भी वैसा आदमी सीरियस नहीं हुआ, कोई अस्पताल तक नहीं गया, पूरी तरह से कोरोना वायरस में सब लोग छुपे हुए थे, लेकिन उन लोगों को कोई दिक्कत ही नहीं हुई। दिक्कत क्यों नहीं हुई? क्योंकि उनकी बॉडी हमेशा वायरस से लड़ रही है, हमेशा जीवाणु कीटाणु वायरस से लड़ रही है। और वैसा स्थिति में उनको अगर कोरोना जैसा या कोई वायरस प्रवेश भी किया तो कोई फर्क नहीं, क्योंकि बॉडी ने नेचर के पास अपना खुद का, यानी बॉडी के पास खुद का अपना सिपाही है, बहुत मजबूत है और वो उसे सब कुछ पता है, वो कुछ भी कर सकता है और आपको पता ही नहीं चलेगा और सारा काम आपका ओके हो जाता है। तो ये इसे कहते हैं Immunity, यानी Immunity विकसित होती है वायरस के प्रति। अब हम इसमें बहुत सारा चीज़ को सीख सकते हैं, जान सकते हैं। अब कैसे?
अब मैं उस चना वाली जो बात था पिछले मैं दोहरा लेता हूँ कि जैसे वो चना है, अब हम चने को भून लिए तो प्रोडक्शन नहीं किया, मैंने उसके ऊपर का कोडिंग को ख़त्म कर दिया तो प्रोडक्शन नहीं किया। इस प्रकार हम वायरस की कोडिंग को कैसे ख़त्म कर सकते हैं, हम वायरस को कैसे कर, क्योंकि हम देख नहीं सकते हैं ना, उनको हम देख नहीं सकते क्योंकि इतनी छोटे होते हैं, आपकी सेल का सौ गुना भाग के बराबर होता है, यानी उसका सौवां हिस्सा सौ गुना बराबर, तो कैसे देख सकते हैं, इतनी छोटा नहीं देख सकते हैं। अब स्थिति आती है कि हम इससे बचे कैसे, क्या करना होगा हमें वायरस से बचने के लिए, हमें कैसे लड़ना होगा वायरस के लिए। तो मैं थोड़ी सी इस पे आपका आयुर्वेद की प्रॉपर्टी पे बात कर लेता हूँ कि वायरस कैसे पैदा हो जाते हैं। देखिए, वायरस मौसम के अनुसार पैदा होते हैं। अब मौसम में क्या होते हैं, जैसे गर्मी का मौसम है, बहुत तेज़ गर्मी है, तो बहुत तेज़ गर्मी रहेगी तो उसमें जो वायरस पैदा हो गए वो आपके शरीर में जाएंगे तो बहुत तेज़ गर्मी पैदा करेंगे, सिंपल सी बात है। दूसरा क्या हुआ कि ठंड के दिनों में भी वायरस पैदा होते हैं, वो आपके बॉडी के अंदर जाएगी तो ठंड पैदा कर देगी। अब एक आ गया तेजाब का। तेजाब कब? जब बारिश और गर्मी का मौसम रहता है, जब दोनों की टक्कर होती है, उस समय जो वायरस होते हैं वो सबसे ज़्यादा खतरनाक होते हैं। देखते हैं कि बारिश के मौसम होती है और गर्मी होती है तो उस समय लोग ज़्यादा फीवर, बुखार, बहुत सारा चीज़ प्रॉब्लम आने लगती है, तो वो वायरस बहुत खतरनाक होते हैं। अब हम देखते हैं कि वायरस को हम कैसे सुरक्षित करते हैं, क्या करते हैं, क्या करना चाहिए। अब वायरस आपके अंदर प्रवेश किया, आपको सूखी खांसी, गला फंस रही है और ब्रीदिंग प्रॉब्लम, क्योंकि वो अंदर में जाके अपना वो फैलाव करते हैं और बॉडी क्या करती है, बॉडी खुद को बचाने के लिए कफ बनाना शुरू करती है। क्यों? क्योंकि वायरस क्या है भाई, वायरस माने विष है, विष का मतलब है जलन, वो जलन पैदा करेगी, गर्मी पैदा करेगी। तो बॉडी क्या करती है, कफ बनाती है। कफ बनाती है किस लिए? कफ बनाती है बॉडी जो लड़ रही है, हिट से लड़ रही है, तो जो मशीनें हैं, जो ऑर्गन हैं, उनको बचाने के लिए कफ बनाना शुरू करती है, यानी ज़्यादा मात्रा में कफ बनने लगती है। तो ये कफ बॉडी खुद अपने मैकेनिज्म के लिए बनाती है कि भाई उसको हम बचा लें, इन्फेक्शन हो रही है समझो तो। अब स्थिति क्या है, इस स्थिति में हम क्या करते हैं कि कुछ ऐसे वस्तु देते हैं, कुछ ऐसे प्रोडक्ट देते हैं जिससे बॉडी को कफ बनाने ना पड़े। तो उसमें हम क्या करते हैं, जैसे सिट्रस फ्रूट्स हो गया, आपका नारियल डब वगैरह देते हैं, जिससे वो कोल्ड होती है और बॉडी का मशीन जब कोल्ड होगी ना तो वो काम कर लेगा और वायरस को हिट करके वो मार के बाहर कर देती है। तो चलिए ये यहाँ पे मैं इस टाइप से डाइट चालू कर सकता हूँ, यानी ठंडी तासीर के जो होते हैं ना वो चीज़ दीजिए। इसमें सबसे बड़ी चीज़ है आप सौंफ, जीरा, धनिया, ये सब आप प्रयोग कर सकते हैं वायरस में।
अब स्थिति दूसरी आती क्या है? दूसरी स्थिति होती है कि जब वायरस आपके अंदर प्रवेश की है, उसमें भी देखिए कफ बनती है, तो वो कफ क्या होती है, वो निकलती भी है, वो कफ निकल भी रही है। अब वो कफ निकल रही है, इसका मतलब हुआ और ठंड भी लग रही है, तो सिंपल सी बात है आपके अंदर ठंड वाली वायरस है। तो वहाँ पे अगर हम वेजिटेबल्स वगैरह का प्रयोग करते हैं, ठंडे ठंडे कूल चीज़ प्रयोग करते हैं, तो दिक्कत हो जाएगी। मैं देखा हूँ कि लोग उल्टा काम कर लेते हैं, उन्हें समझ में नहीं आती है कि वायरस किस प्राकृतिक का है, प्राकृतिक नहीं पहचान पा रहे हैं। गर्मी वाली वायरस है, ठंड वाली वायरस है, और आपने जो भी वायरस प्रवेश किया, आप एक तरह का ही मैकेनिज्म किया अपनी बॉडी पे, एक तरह का ही प्रोटोकॉल अपनाया, तो इसमें डेंजर। क्योंकि मेरे पास एक दोस्त का फ़ोन आया, वो जानने वाले हैं, उन्होंने फ़ोन किया कि कुछ लोगों को वो वायरस से इफेक्ट हो गए हैं, तो क्या करना चाहिए। मैं तो पाँच छः दिन से प्रोटोकॉल अपना रहा हूँ, लेकिन उनको और वीकनेस हो रही है, वो ठीक नहीं हो रहे हैं। मैंने तुरंत उनसे पूछा, इसके बाद तासीर को जाना, तासीर पता चला कि वो ठंड हो रहे थे, अभी ठंडे चीज़ दिए जा रहे थे, कहाँ से रिकवर करेंगे। मैंने बोला कि स्टॉप कर दो, इस सारे डाइट को आप स्टॉप कर दो, और वो स्टॉप किए। और मैंने जो बताया, मैंने क्या बताया, श्यामा तुलसी का रस दे दो, हल्दी का रस दे दो, आंवला का रस दे दो, लगातार आप देते रहो दस दस एम एल थ्री टाइम्स। इसके बाद मैंने बोला कि गलाला करो, नमक की गलाला यानी पानी में डाल के, गनगने पानी में डाल करके गलाला करो। इसके बाद मैंने बताया कुछ मैकेनिज्म यानी कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं, जैसे मैंने तेज़पात बताया उनको यूज करने के लिए, मैंने लाल राई बताया उनको, मैंने उनको लौंग, दालचीनी, जावित्री, जायफल, ये सब प्रयोग चालू किया, वो जल्दी रिकवर कर गए, ठीक हो गए वो। तो मेरा कहना है कि आप देख लीजिए कि वायरस की प्रकृति क्या, वो पकड़ना बहुत ज़रूरी है। अब हम आते हैं, ए, आपका कफ वाली हो गई और पित्त वाली हो गई, एक वायरस आपकी हो गई जो पैदा हुई थी बरसात, और वो क्या बोलते हैं गर्मी से जहरीला वायरस, वो भी एसिड वाली वायरस। तो वो वायरस प्रवेश करती है तो बहुत ज़्यादा देखा गया कहीं कहीं खून ब्लडिंग का भी होता है सिस्टम, ये होने लगती है, डैमेज होने लगती है, और उसमें जलन भी रहती है, गर्मी भी रहती है। तो वैसे स्थिति में अगर हम एसिड वाली चीज़ देते हैं तो दिक्कत हो सकती है। वहाँ पे हम दो तासीर पैदा कर लेते हैं, एक तो गर्म देते हैं कुछ और हम कुछ ठंड देते हैं। इस टाइप से हम उसे भी ख़त्म कर सकते हैं, यानी हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। बॉडी खुद को किल मारती है, हमारा वो प्रोडक्ट जाते हैं वो हेल्प करती है बॉडी को। जैसे आपको फीवर हुआ, समझिए बात को, तो फीवर जैसी होता है तो आप क्या करते हैं, आप कुछ फीवर किलिंग ले लेते हैं, पैरासीटामोल वगैरह। अब स्थिति क्या होती है, अचानक तो आपने फीवर को डाउन किया, बॉडी क्या करना चाह रही थी, बॉडी हिट करके वायरस की कोडिंग को ख़त्म करना चाह रही थी।
लेकिन मैंने क्या किया, उल्टा किया, अरे यार मुझे फीवर हो रहा है, चलो जल्दी से दवाई। इसलिए पहले भी बुजुर्ग लोग बोलते थे पूर्वज कि भाई किसी को फीवर हो तो एक दो दिन टाइम दो, अचानक ये नहीं कि हुआ और उसे दवाई दे दो, नहीं देना चाहिए। हाँ, हम अपने प्राकृतिक में तुलसी वगैरह दे सकते हैं। ये क्या करती है, ये बॉडी को हीट के प्रोटेक्ट मैकेनिज्म को संभालती है, उसको हेल्प करती है और वायरस को साथ में मिलके किल कर देती है। हम यहाँ क्या कर रहे हैं कि बॉडी ताकत लगा रही है, अपनी खून को जलाई, ब्लड को जलाई, किस लिए? हीट पैदा करने के लिए। और हम क्या किए, उसका विरोध किए और जो हीट वो बढ़ा रहा है, एक तो वायरस गया आपके बॉडी के अंदर, दूसरी वो हीट बढ़ा रहा है, इसे भी हम कम कर रहे हैं। तो ये तो गलत कर रहे हैं ना बॉडी के साथ जाने अनजाने में। अभी स्थिति क्या चल रही है, लोग एंटीबायोटिक खा रहे हैं। अरे भाई, वायरस को एंटीबायोटिक से मतलब ही नहीं है, वो जीवाणु नहीं है, वो बैक्टीरिया नहीं है। जरासीम जो बैक्टीरिया उसको मारने का दवाई जो देते हैं लोग एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक तो यहाँ काम करेगी नहीं क्योंकि सेल्स कोडिंग को तोड़ ही नहीं सकती है। तो मेरा कहना है कि जीव है उसको ना मारोगे एंटीबायोटिक से तो आप इसे ख़त्म नहीं कर सकते। इसे ख़त्म आपकी नेचर यानी आपकी बॉडी में जो फिट आपकी Immunity है वो ही डिसाइड करती, वो ही मारते हैं। हमें केवल उसको हेल्प करने की ज़रूरत है, उसकी सपोर्ट करने की ज़रूरत है, ना कि विरोध करने की ज़रूरत है। अगर आप विरोध करेंगे तो प्रॉब्लम खड़ा हो जाती है। क्योंकि मैंने बहुत लोगों को बचाया वायरस से, बहुत लोग को मैं ठीक किया हूँ, ऐसी बात नहीं है। मेरे पास बहुत सारे एग्जाम्पल पड़े हुए हैं। तो कहीं कहीं मैंने देखा कि कुछ लोग अपना प्रोडक्ट अपनाने लगे कि सर मैं तो आपकी जो रेमेडीज़ है वो तो यूज करूँगा, लेकिन साथ में मैं वो डॉक्टर की दी हुई दवाइयाँ वगैरह जो कैल्शियम वो सब कुछ दिए, वो सॉरी विटामिन सी वगैरह दिए हैं और एजिथ्रोमाइसिन वगैरह ऐसे जो रेस्पिरेटरी सिस्टम पे और गले पे काम करती है, एंटीबायोटिक, हाई एंटीबायोटिक का डोज लेने लगे। वो लोग जल्दी रिकवर नहीं कर पाते। तत्काल के लिए उन्हें फीवर डाउन हो जाएगी, सब कुछ ठीक है, लेकिन रिकवर नहीं करते हैं और उन लोग को ही प्रॉब्लम हो जाती है। क्योंकि एक तो बॉडी वायरस से लड़ रही है, वायरस के मतलब विष, ऊपर से आप एंटीबायोटिक विष अलग से डाल रहे हो। अब कहाँ की सोच है? हमें इसे बचाने के लिए अगर बॉडी ठंड पड़ी, आपको कपकपाहट लग रही, ठंड लग रही है, तो जाहिर सी बात है कि आप इसे हिट दोगे तो बॉडी खुद को बचा लेगी, क्योंकि टेम्परेचर अंदर लो हो रही है। जैसे मलेरिया बुखार होती थी तो मलेरिया बुखार में क्या होता है, हम ठंडी बहुत लगती है। अब ऐसी स्थिति में हम वो ठंडी चीज़ नहीं दे सकते। इस चीज़ को समझना है। तासीर देखिए, वात पित्त कफ को अगर रियल में समझ करके सारे बीमारी को ख़त्म किया जा सकता है। बाई चांस वायरस आपके अंदर घुसी हुई है, गर्मी पैदा कर रही है, आप क्या कर रहे हैं? आप काढ़ा दिए जा रहे हैं, क्या चीज़ दे रहे हैं? सोंठ दे रहे हैं, उसको तेज पात दे रहे हैं, दालचीनी दे रहे हैं, गर्म वस्तु सब दिए जा रहे हो। एक तो बॉडी खुद गर्म है, ऊपर से गर्म वस्तु दे रहे हो, तो यहाँ तो ड्राई पैदा हो जाएगी और दिक्कत हो जाएगी, सांस लेने में और दिक्कत होने लगेगी। तो हमें एक गलती नहीं करनी है, हमें पहचाननी है कि जो वायरस प्रवेश की है वो कौन सी भाई है, कैसा है और क्या करना है। और वो कैसे पहचानेंगे, उसके लक्षण आप देख सकते हैं। उसकी पेशाब कैसे हो रही है, भाई पीसी, पी, पीली हो रही है, जलन हो रही है पेशाब में भी, दिखते आ रही है, वो कह रहा बंदा मुझे बहुत गर्मी लग रही है, सिंपल सी बात है। ये सब जानो ना तो अच्छी रहेगी। इसके बाद मुझे यार कैसा महसूस हो रहा है, मुझे बहुत ठंड महसूस हो रही है, पेशाब भी तेज आ रही है, पूरी वाइट आ रही है, सारा कुछ उसकी ठंडी तासीर है। अब वायरस ही हम क्या कर रहे हैं, ऊपर से ठंडा चीज़ दे दे रहे हैं, दिक्कत पैदा हो जाएगी। तो हमें इस टाइप से पहचान करके ही इलाज करनी चाहिए वायरसेस के। अब हम इस टॉपिक में एक बात करना चाहेंगे कि इससे बचने क्या Immunity हम कैसे विकसित करें, क्या करना चाहिए। आज लोग का अपना दिनचर्या है, कोई ऑफिस जा रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं। देखिए दोस्त, बचने का मात्र उपाय क्या है ना कि अपने आप को थोड़ी सी धूप में भी रखो जब ज़रूरत पड़े तो। ऐसा नहीं कि दोपहर के धूप में चले जाओ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, धूप में रखो। बागवानी करने का मौका मिले तो बागवानी यानी मिट्टी से जुड़ जाओ आप। अगर आप मिट्टी से जुड़ गए ना तो आपकी Immunity बिल्ड हो जाएगी। मिट्टी होगी, जैसे कहीं पे गौ होती है, गौ को थोड़ा सा लगाओ ना, हमारी जो गाय माता होती है इनसे थोड़ी सी लगाव रखो, Immunity तो विकसित हो जाती है। आप देखो ना, जो लोग गौ को चरा रहे हैं, दूध उत्पादन कर रहे हैं, बहुत सारे, उनको एक, एक भी केसेस नहीं आ रहे, सब फिट है, क्योंकि वो उनकी Immunity एनी टाइम लड़ रही है। आपकी Immunity में जंग लग जाती है, क्योंकि कभी सामना ही नहीं किया कोई बीस का, अचानक बीस आ गया, प्रॉब्लम खड़ा हो जाती है। बहुत हेल्दी हो, आप देखे होंगे कि बड़े-बड़े अभिनेता लोग को भी सुने कि उनको ये हो गया, इनको ये प्रॉब्लम हो गया। क्यों? इसलिए प्रॉब्लम हो गया कि उनकी Immunity इतना ज़्यादा विकसित नहीं है, क्योंकि वो इतना ज़्यादा क्लीनिंग में रहते हैं, इतना ज़्यादा सेपरेट से उनकी पानी भी चाहिए, उसी सब चीज़ सेपरेट। तो भाई बॉडी कभी लड़ी ही नहीं, कभी धूप में गई ही नहीं, और अचानक धूप में जाएंगे तो आपके मरने के समान हो जाती है ना। एक कहावत भी है कि उपजी हुई अमीरी के कप पे गरीबी का घास बहुत जहरीली होती है। अगर कोई बंदा बहुत अमीर है, ऐसो आराम से रह रहा है, अचानक वो गरीब हो जाएगा तो कितना प्रॉब्लम, वो मारा जाएगा, मर जाएगा, वो नहीं बचेगा।
तो मेरा कहना है कि वायरस से बचने के लिए खुद की Immunity को विकसित करें। कैसे होगी? कोई इसके लिए नहीं कि बहुत विशेष आहार या हम स्पेशल स्पेशल ड्राई फ्रूट सिखा रहे हैं तो आपकी Immunity विकसित होगी। आप कुछ ऐसे वर्क पकड़ ले जो ज़मीन से जुड़ी हुई है, थोड़ी सी पसीना आए, जॉगिंग हो, अनुलोम विलोम, कपाल भारती, बहुत सारा एक्सरसाइज एक्सरसाइज भी करते रहे एनी टाइम। और साथ में मौसम के अनुसार, अगर मौसम ठंडे के दिन आ गई तो आपके पास घर में, घरेलू में देखिए आपके पास लौंग है, जावित्री है, दालचीनी है, तेज़पात है, लाल राई है, इस टाइप से बहुत सारे सामग्री है जिसका यूज कर सकते हैं। राई का चटनी बना के खा सकते हैं। तो ये चीज़ आपको प्रोटेक्शन करेगी, प्रोटेक्शन करेगी, आपको बचाएगी। अब गर्मी के दिन आ गई तो गर्मी के दिन आ गए तो आपके पास छाछ है, आपके पास दही भी प्रयोग कर सकते हैं। दोपहर में फर्स्ट क्लास दही लीजिए, एक कटोरी हेल्दी बढ़िया क्वालिटी का अगर मिल गया तो, नहीं तो ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि आप वो आर्टिफिशियल दूध के बना हुआ दही लीजिए, वो नहीं कर रहा हूँ। जिनको संभव हो सके तो आप दही ले लें तो भी बहुत अच्छा काम करो। उसमें तुलसी के पत्ते डाल लें, सात आठ पत्ते डाल लें, थोड़ी सी एक चम्मच उसमें शहद डालें। देखिए इसको खाएंगे तो आपकी हेमोग्लोबिन भी बढ़ती बहुत तेज़। आप देख लीजिए, क्योंकि हेमोग्लोबिन इसलिए बढ़ती है कि इसकी जो तासीर होती है ना, वो ब्लड को बनाने वाली ही तासीर होती है। मैं इसके बाद में बात करूंगा, अभी मैं सीधे वायरस के टॉपिक पे बात करूंगा। तो इस टाइप से आप अपने आप को संभाल सकते हैं। अब बारिश के दिन हो गया, बरसात के दिन हो गया, तो बरसात के दिन में लोग एक चीज़ गलती क्या करते हैं कि मिट्टी के बर्तन में उस समय पानी, उस समय मिट्टी के बर्तन में आप पानी नहीं पीजिएगा। उस समय आपके पास जो बोतल अच्छा है उसमें डाल के, शीशे के जैसे शीशे का भी आता है ना बोतल वगैरह, उसमें डाल के पीजिए, क्योंकि बरसात के मौसम में मिट्टी के बर्तन में पानी डाल के नहीं पीना चाहिए। इसका भी सब मैं बताऊंगा अगले जब वीडियो बनाऊंगा ना कि किस मौसम में किस बर्तन में हम पानी डाल के पी सकते हैं, तांबे में कब पी सकते हैं, मिट्टी में कब पी सकते हैं, ये सारा मैं आपको बताऊंगा। वीडियो बहुत आनी बाकी है, तो अभी मैं बारिश पे ही बात कर रहा हूँ। अब देखिए, मैं तो इस टाइप से अपने आप को बचा लिया, बच सकते हैं। अब यहाँ पे स्थिति होती है, लोग को कहना कि सर वायरसेस भी हैं, तो देखो दोस्त, इसे बढ़ा चढ़ा के बताया गया आपको, आपको बर्बाद भी किया गया ना इसको। लेकिन एक चीज़ ध्यान में ज़रूर रखना है हमें कि वायरस किस टाइप से प्रवेश किया है, कौन सा है। कहने का मतलब है कि वो खतरनाक वाली वायरस है या नॉर्मल है। हम सब चीज़ को नॉर्मल, जैसे किन्हीं को क्या हुआ कि भाई अरे यार सांप काट लिया ना, चलो सांप कुछ नहीं करती है, क्यों?
अगर वो खतरनाक काट लेगी तो आपकी जान भी ले सकती है। तो ये भरम में भी नहीं रखना, अपने खुद को देखना। अब हम कितना भी खतरनाक सांप काट ले, कुछ भी काट ले, बॉडी को अगर हम आयुर्वेद तरीके से ट्रीट करेंगे तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। साफ तौर एक बार विश्वास रखिए, अगर शुरू से ही अगर आपने आयुर्वेद का सहारा लिया तो आपको कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन आप गलती कर बैठते, गलती क्या बढ़ते हैं, जैसे मान लीजिए कि गर्म ठंडा होती है तो इन्फेक्शन बढ़ती है। हमें सबसे पहले अगर आपको इस टाइप के सिम्टम मालूम होने लगे, गले जाम होने लगे, गले से खांसी आ रही है, ड्राई हो रही है, निकल नहीं रही, लग रहा है कुछ फंस रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, बाउंस कर रही है, लग रहा है खींच रहा हूँ सांस, लेकिन अंदर आ ही नहीं रही है, इसका मतलब है कि कुछ गैस के गोले बने हुए हैं अंदर, एक मैंने एक ऐसा प्रोटेक्शन बने हुए हैं कि कोई भी सांस को खींचोगे तो वो बाहर फेंक दे रहा है। तो आप समझ जाओ कि आप थोड़ा सा दिक्कत में हो, तो इस दिक्कत को कैसे करोगे? तेज़ी से आप सांस लो, कपाल भाती करो, अनुलोम विलोम। लेकिन स्थिति क्या होती है, एक और मैं बता दे रहा हूँ कि उनको ये दिक्कत भी होती है, खांसी आने लगती है ऐसा करने में। तो आप क्या कर सकते हैं, आपके पास मसाज है चेस्ट में, इसमें सबसे बड़ा काम करेगी। आप एक अमृत धारा मान लो आप बना सकते हैं, उसमें आप अजवाइन सत मान लीजिए, चलो अजवाइन सत दस ग्राम ले लो, दस ग्राम आप पुदीना सत ले सकते हैं, और दस ग्राम इसमें आप भीमसेनी कपूर, अच्छी क्वालिटी का कपूर लें, नीलगिरी का तेल मिला लें, पाँच ग्राम मिला लें, और पाँच ग्राम लौंग मिला लें, ये बन जाएगी। इतना काफ़ी है। ऐसे तो इसमें बहुत सारे सामग्री मिला सकते हैं हम, तो बहुत सारे चीज़ आपको डुप्लीकेट भी मिलती है मार्केट में, चालू सामान में, तो आपके लिए हित कर नहीं रहेगा सामान। लोग महंगा भी आपको बोल देंगे, कुछ कुछ ऐसे सामान इसमें मिलाया जाए तो लाखों रुपए के जी है, आप पैसे भी दे देंगे, सामान भी डुप्लीकेट मिलेगा। इसलिए बस ये चार पाँच सामग्री मिलाएं और इसे जब डालेंगे एक साथ रखेंगे तो ये लिक्विड बन जाती है। इसे गर्म करने की ना ज़रूरत है और ना इसमें पानी डालने की ज़रूरत है। फिर ड्रॉपर ले आए मार्केट से, ड्रॉपर के सहायता से क्या करें, कभी क्या आपको दिक्कत है तो हाथ में लगा के श्वास खींच सकते हैं, ये भी बहुत फ़ायदा करेगा। दिक्कत हो रही है तो घी होता है ना, देसी घी में पाँच से सात बूंद डाल करके पूरी इस पर मसाज कीजिए, ताकि चेस्टा में कुछ कफ उफ जमेगी नहीं, या कुछ सूख रहे ड्राई हो रहे तो वो भी क्लियर हो जाती है। इसके बाद <clears throat> क्या करें कि हल्दी, हल्दी को उबालिए, वन टीस्पून से हाफ टी स्पून हल्दी को उबाल लीजिए पूरी तरह से, चार कप पानी में डाल के उबाल के एक कप कर लीजिए एक सिंगल आदमी के लिए। इसके बाद अगर शहद बढ़िया मिल जाती है तो एक चम्मच शहद उसको घोल करके सुबह दोपहर शाम लीजिए, ये आपकी Immunity विकसित करेगी। दूसरा क्या कर सकते हैं, जहाँ पे आपको थोड़ी सी माने सूखा ड्राई हो रही है, सब कुछ ड्राई ड्राई जा रही है, तो इसमें विटामिन सी का बहुत अच्छा रोल हो सकता है। इसमें क्या करेंगे कि आप वो नारियल डब जितना आपको हो सके पीजिए, दो, चार, पाँच, ठीक है। और सिट्रस फ्रूट्स में इसमें क्या करनी है कि थोड़ी सी जैसे हाफ ग्लास सिट्रस फ्रूट्स लीजिए, यानी उसकी जूस लीजिए, चाहे मौसमी, संतरा, पाइनएप्पल है, तीनों है तो तीनों को मिक्स कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और उसमें हाफ ग्लास हल्का बॉर्न पानी डाल लीजिए और थोड़ी सी उसमें अदरक का जूस, और संभव हो सके ऐसे तो निकलती नहीं जल्दी, तो इसमें आप लहसुन का जूस भी थोड़ा सा डाल देते हैं तो बहुत बढ़िया है, लेकिन निकल नहीं पाती है तो नो माइंड, उसको आप साइड करें। और हल्का इसमें ब्लैक साल्ट डालें और बस इसको आप पीजिए पीजिए दो तीन तीन बार सिप सिप करके, तो आपको ये बहुत ही बेनिफिट देगी, बहुत ही फ़ायदा देगी। इसके बाद श्यामा तुलसी का रस लीजिए, दस दस एम एल, पाँच पाँच एम एल लगातार लीजिए, तीन चार दिन का प्रोटेक्शन रखिए, बहुत जल्द आप ठीक हो जाएंगे। आपको लग रही है कि लूज मोशन, किसी का कभी कभी देखा है कि लूज मोशन हो रही है, अगर लूज मोशन होता है तो ऐसे स्थिति में बेलपत्र बहुत बढ़िया है आपको, उसको तीन तीन पत्तियां लेकर के उसको चबाएंगे, चबा के उसके स्वरस को खींच लेंगे तो आपकी लूज मोशन बंद हो जाएगी। स्थिति लग रही है कि पेट में कुछ गड़बड़ चल रही है तो अजवाइन और हींग पानी में बॉयल करके इसका सेक कर लीजिए, ये भी आराम हो जाएगी। कभी कभी किन्हीं को देखा गया कि उनको कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, तो वैसे स्थिति में क्या करेंगे, अगर गर्मी भी लग रही है, कॉन्स्टिपेशन है, तो उसमें सबसे बेहतरीन आपको अमलतास की फली होती है, अमलतास ले लें और इसमें गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल लें और सौंफ डाल लें। इन सभी को क्या करें, एक एक चम्मच ले लें सब और एक गिलास पानी में उबालें, यानी चार कप पानी को एक कप बना लें, या हाफ भी करेंगे तो काम चलेगी। इसे पियेंगे तो इससे आपकी मोशन आ जाएगी, पेट साफ हो जाएगी। और स्थिति में और देखा गया है कि इससे भी कम नहीं हो तो आपके पास तो त्रिफला भी है। त्रिफला को क्या करेंगे, कैसे लेंगे, त्रिफला को पहले एक चम्मच ले करके चाहे तो बौन पानी पी ले, अगर बौन पानी पी लेंगे तो उससे भी आपकी पेट साफ हो जाती है। तो कॉन्स्टिपेशन होता है तो सबसे पहले पेट पे भी बहुत ध्यान रखिए। देखिए हम पेट पे क्यों कर रहे हैं, अगर पेट पे ध्यान नहीं रखिएगा तो प्रॉब्लम ज़्यादा फंस जाएगी। हम देखिए ये सब चीज़ में भी गलती करते हैं, हमें फीवर आती है तो हम कालपोल पैरासीटामोल ले रहे हैं, लेकिन पेट में दो दिन से मान लिया कि मोशन नहीं आया है, लैट्रिन नहीं हुई है, इस पर हम ध्यान नहीं देते हैं। दोस्तों इस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। जैसे देखिए मैं बताता हूँ क्यों। अब पेट आपकी बंधी हुई यानी आंत जाम है, तो जब हम श्वास ले रहे हैं तो एक लंग्स भी जाम हो रही है, प्रॉब्लम यहाँ ना, क्योंकि यहाँ भी कफ सूखी ड्राई कफ बनी हुई है यहाँ और ये जाम है। अब श्वास लेंगे तो बाउंस करेगी क्योंकि जगह नहीं है ना कि अंदर प्रवेश करेगी। तो वैसा स्थिति में आपके पास एक आइडियाज़ है, पेट को साफ कर दो, दस्त ला दो, सारा चीज़ निकल जाएगा। और तेज़ी से गर्म पानी पूरा जी भर के पीजिए, जितना आप पी सकते हैं। आप देख लो, अगर बुखार है एक बोतल और जितना पानी आप पी सकते हैं आप पीजिए। एक बार में पेशाब खुल के आएगी, लैट्रिन खुल के आ गई, आधा बुखार तो पंद्रह मिनट में ख़त्म हो जाएगी। कुछ है ही नहीं है। हम गलती कर बैठते हैं, मौसम भी नहीं आ रही है, दवाई एंटीबायोटिक पेंटाटिक लिए जा रहे हैं और कब्जियत बनते जा रही है, गैस बनते जा रही है। क्या हो गया भाई, तो बंदा तो टंग गया, कहाँ गया, अस्पताल गया, अब तो उसको सांस की दिक्कत आ रही है, वेंटिलेटर पे डाले हुए हैं। तो दोस्तों आप डरे नहीं, क्योंकि बरसों बरसों से मानव भी हैं, सारे जीव जंतु भी हैं, वो हमला करते रहते हैं, हम लोग बचते रहते हैं। आज आप एक चक्कर में फंस गए कि चलो भाई वैक्सीनेशन कर लो, भाई अगर आप कर भी लेते हो ठीक है, ये बचाव आपको करता है, मानते हैं एक मिनट के लिए कि बचाव करती है, लेकिन दूसरा स्थिति क्या होगी, कहीं दूसरा भाई आकर के आपको काट लिया तो आपने गेहूं साहब का लिया वैक्सीन और आकर के आपका करैत काट लिया, काम तो करेगी नहीं। अब वैसा स्थिति में हम तो लिए हुए हैं, आपको पता है कि मैं क्या ले लिया, मैं इंजेक्शन ले लिया, वैक्सीन ले लिया, तो आप तो ये सोचोगे ना भाई कि मैं सुरक्षित हो गया ना, अब मुझे कुछ नहीं हो सकता। अब पता चला दूसरा आकर के आपको अटैक कर दिया, अब इस चक्कर में भी मारे जाओगे। दूसरी बात क्या होगी कि जो Immunity आपके अंदर विकसित थी, जो वेपन थे, उसका यूज ना करके अब बाहरी भाड़ा वाला वेपन आपने डाल रखा है, वो कब मिसप्रिंट हो जाएगी, कब मैंने आपको हेल्प नहीं कर पाएगी ना, आप समझो। क्योंकि ये जो वायरस है ना, ये बदलते रहेंगे, ये सेम हमेशा सेम। आप ये सोच रहे हैं कि सेम कोई भी हमको दावा कर दे, बता दे कि नहीं मैंने इसकी वैक्सीन किया हो ना, तो वही वाली वायरस आकर के इनको काटेगी, यही वायरस इनके बॉडी के अंदर इनटेक करेगी, ये कोई नहीं बताएगा, रियल बताएं। फैक्ट है दोस्त कि नेचर को नेचर ही संभालता है, वायरसेस नेचर से ही पैदा होती है और हमारे बॉडी नेचर से बनी है। मेरी जो इनबिल्ट मैकेनिज्म है, सुरक्षा जो कमांड संभाले हुए है, वो भी नेचर से है। तो नेचर को नेचर ही बचाएगी ना। तो हमें सबसे बढ़िया आइडिया होना चाहिए कि खुद को Immunity विकसित करें। Immunity विकसित करने के बहुत सारे तरीके हैं।
जैसे पाओ करो, आप आप सोचते हैं कि मैं तो बहुत सारा चीज़ खा करके इम्यूनिटी विकसित करूँ। बहुत ऐसे लोग हैं जो चावल, दाल, रोटी खाते हैं, उससे ज़्यादा कुछ खाने के लिए ही नहीं है। उनके पास काली मिर्च खरीदने के पैसे नहीं। बहुत ऐसे आदमी हैं जो गरम मसाला खरीदने का पैसा नहीं है। उनकी इम्यूनिटी कैसे विकसित हो रही है? तो उनकी इसकी नेचर बनी हुई है। वो क्या करते हैं, खुले जाके तालाब में भी स्नान करते हैं, दिन भर कपड़ा या वहाँ धोना सारा कुछ करते हैं। उनको एक को भी कोरोना वायरस नहीं होती है, एक को भी वायरस। हम कोरोना क्या, एक तरह से जो वायरस, मैं वो आइडिया बता रहा हूँ कि हमें वायरस से बचना, क्योंकि ज़िंदगी और लंबी है, आने वाली है, हमारे बच्चे हैं, हम कैसे बचाएंगे, हम कितना वैक्सीन लेंगे भाई। आज चलो ये लिया, कल को कुछ है। देखिए, क्योंकि इन्वायरमेंट बदल चुकी है, पर्यावरण बदल चुकी है, हम लोग केवल केमिकल का उपयोग कर रहे हैं। अब स्थिति क्या है, दिन प्रतिदिन मेरी इम्यूनिटी कमज़ोर हो रही है और वायरस की इम्यूनिटी क्या हो रही है, मजबूत हो रही है, क्योंकि वो ज़्यादा ज़्यादा केमिकल खा खा के पैदा हो रहे हैं। अब वो वाली वायरस जब, देखिए स्थिति समझिए, आज से पाँच साल पहले अगर वही वायरस आप में इंटेक किया, उस समय पाँच साल पहले आपकी इम्यूनिटी भी सही थी, क्योंकि खान पीन आज से तो पहले होगा, पाँच साल बढ़िया, और वो प्रवेश की कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा आपको। लेकिन वो अब प्रवेश करेंगे क्योंकि इम्यूनिटी आपका डाउन होती जा रही है, अब वो मजबूत होते जा रहे हैं, वो जहरीला होते जा रहे हैं। जैसे देखो मस्कीटो, मच्छर पहले काटते थे कुछ समझ में नहीं आती थी, आज एक मच्छर काटते तो दिन भर रात मैंने समझो कि ट्वेंटी फोर आवर खुजली लग जाती है। तो दोस्त समझना है कि हम अपने दरवाज़ा लगा करके नहीं बच सकते, हमें क्रॉस करना होगा, हमें उसे लड़ना होगा, सामना करना होगा। तो हम उसको देख नहीं सकते हैं, इतने छोटा होते हैं कि हमारे सेल से भी सौ गुना छोटा होते हैं। तो वैसी स्थिति में क्या करना चाहिए दोस्त? वैसे स्थिति में खुद की इम्यूनिटी को मजबूत करनी चाहिए, हमारे खान पियन में थोड़ा सा चेंजिंग करना चाहिए, अच्छा लाइफ स्टाइल जीना चाहिए, हमें एक्सरसाइज, योगा जो भी है, अब बहुत सारे इम्यूनिटी विकसित करने का है, खाने का भी सामग्री बहुत है। तो इस टाइप से हम इम्यूनिटी को विकसित कर सकते हैं और वायरस से बच सकते हैं, कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो आप ये डरे नहीं, बहुत लोग ऐसे डरे होंगे कि यार पता नहीं मेरा एज हो गया है, अगर कहीं मैं वैक्सीन नहीं किया तो हो सकता है मेरी जान चली जाए, और कहीं कर लिए तो न्यूज़ भी आ रही है कि इसकी प्रभाव भी बहुत है, इसके साइड इफेक्ट बहुत है, उससे भी मारे जाएंगे। तो देखिए, अगर देखिए मैं सरकार नहीं हूँ, मैं कोई नियम नहीं बना सकता, हम लोग एक हो करके कुछ अच्छा काम कर सकते हैं जिससे दूसरे का जान बच सकता है, और मैं गलत भ्रांतियां भी नहीं फैला सकता हूँ, सही चीज़ मैं पहुंचा रहा हूं। तो देखिए, अगर किसी को वैक्सीन मान लिया लग जाती है तो उसके प्रभाव से कैसे बचे? उससे प्रभाव से बचने के लिए आप अपने लीवर को ठीक कर लो। सिंपल सी बात है, सारा कुछ आपका लीवर है। अगर आप लीवर को ठीक कर ले तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो लीवर पे एक दवाई बता देते हैं, वो सुन लीजिए और बना सकते हैं। बाहर में जो मेरे बंधु बैठे हुए हैं तो शायद उनको मुश्किल होगी, लेकिन वो बाद में हमसे कमेंट्स करके पूछ लेंगे, सारा कुछ मैं भेज दूंगा, लिख के भी भेज दूंगा। इसमें देखिए मैंने पीत पापड़ा मिलाया हूँ जो जहर को भी निकाल देती है। हमारे आयुर्वेद में पीत पापड़ा हंड्रेड ग्राम मिलाइए, नागर मोथा इसमें फिफ्टी ग्राम मिला लीजिए, और इसमें कड़ू नाई जिसको हम छोटी चिरायता बोलते हैं, भारत में पाई जाती है, छोटे छोटे पेड़ होती है। मैं आने वाला समय में सारे पेड़ पौधा से दर्शन कराऊंगा और बेसिक दर्शन कराऊंगा, यानी एक एक पॉइंट के बारे में बताऊंगा कि कहाँ पे किसकी किस तासीर से हम काम ले सकते हैं। इसके बाद काल में कर लीजिए फिफ्टी ग्राम कुटकी, कुटकी आती है वो भी फिफ्टी ग्राम कर लीजिए। भूमि अम्ल की, भूमि आंवला छोटे छोटे वृक्ष अभी बरसात में उगाते हैं, छाँव में देखते हैं तो इसका यूज कर लीजिए। नीम छाल है, नीम छाल भी इसमें आपको फिफ्टी ग्राम करना है। इसके बाद पीपल की लाख, पीपल की गोंद होती है ना लाख, वो भी कर लें, अगर मिले तो ले, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। पुनर्नवा लें, पुनर्जीवित के काम करती है, बहुत अच्छा है, फोर्टी ग्राम लेंगे आप। इसमें कासनी बीज आती है, छोटी छोटी रहती है कासनी बीज, गूगल सर्च भी कर सकते हैं, फोर्टी ग्राम। मकोई ले लें, मकोई ले लें, इसमें मकोई लाल की भी आती है, काली वाली होती है, तो अगर मिक्सअप है तो वो ले लें, नहीं तो एक भी लेंगे तो काम चलेगी, ये भी फिफ्टी ग्राम लेंगे। एक सप्तरंगी पौधा होती है, उसकी अगर छिलका मिल जाए तो फिफ्टी ग्राम मिलाने बहुत बेहतरीन है, बहुत बेहतरीन काम करती है। लीवर पे बहुत अच्छी है, पेट के लिए समस्त बीमारी बहुत अच्छी काम करती है, डायबिटीज़ पे भी इसकी बहुत अच्छा इफेक्ट है। और विजय सार ले ले, थर्टी ग्राम ले ले, गिलोय सत्य इसमें मिलाएंगे तीस ग्राम। अब इसमें और कुछ एक्स्ट्रा चीज़ मैं मिलाया हूँ, जिसमें जंगली पुदीना है फिफ्टी ग्राम कर ले, गुलाब की पंखुड़ियाँ कर ले फिफ्टी ग्राम, पलाश के फूल आजकल देखिए देख रहा है पलाश के फूल बहुत ज़्यादा है, तो पलाश के फूल भी आप फिफ्टी ग्राम कर लें। इसमें सफ़ेद चंदन भी चालीस ग्राम आपको मिलाना होगा, आप मिलाएं। इसके बाद इसमें शीशम फोर्टी ग्राम शीशम, तुलसी श्यामा तुलसी फोर्टी ग्राम मिलानी है, और फोर्टी ग्राम इसमें एक नींबू तुलसी बोलते हैं, जिसको हरिद्वार तुलसी बोलते हैं, नींबू तुलसी आप कर लो, जिसकी महक भी नींबू की तरह होती है, तो वो मिला लें। और त्रिफला रसायन मिलाना होगा। त्रिफला रसायन मैं कैसे बनाता हूँ, वन टू थ्री के अनुपात में त्रिफला होती है। जैसे मान के चलते हैं कि पचहत्तर ग्राम आंवला हो गया, पचास ग्राम आपको बहेड़ा हो गया, और पच्चीस ग्राम हरड़ हो गया, ये मिला लेंगे। हरड़ पीली वाली रहेगी, ये छोटी काली हरड़ नहीं रहेगी इसमें। और इसमें पच्चीस ग्राम आप हल्दी मिला लीजिए।
तो ये रसायन भी इसमें डालना। अब ये तैयार कैसे होगी? इसे तैयार करने के लिए सबसे पहले चार से पाँच लीटर पानी ले लीजिए। पाँच लीटर पानी में सभी को कूट करके, दरदरा कूट करके डाल दे, रात भर पानी में भिगो दे, बारह घंटा भीग जाएगी बहुत बढ़िया से, रात में भीगेगी। सुबह क्या करनी है, इसे खास करके इसे मिट्टी के बर्तन में बनाए तो अति उत्तम होगा। मिट्टी के बर्तन में फूलने दे और इसे उबालें, धीरे में आँच पर उबलते रहेगी, उबलते रहेगी। जब ये एक लीटर यानी पचमा भाग सुखा देना, एक लीटर तैयार होगी तो छान के सारा सोरस को आप निचोड़ के रख लें। रखने के बाद इसमें अपने स्वाद अनुसार, मौसम अनुसार, जिनको गुड़ है वो गुड़ मिला लें, अगर किन्हीं को धागे मिश्री है तो धागे मिश्री एक के जी धागे मिश्री डेढ़ के जी इसमें डाल करके और इसका फिर पकाएं और इसे क्या कर दें, हाफ कर दें, यानी थोड़ा सा सुखाएं। तो ये दवा आपको तैयार होगी, लीवर को प्रोटेक्ट करेगी, पूरे बॉडी को बहुत बिल्ड करेगी। इसमें मैंने जो मिलाया हूँ सारा चीज़ आपके चेस्ट पे भी काम करेगी। हाँ, ये चीज़ मेरा छूट गया था, वो ध्यान कर लीजिएगा। अड़ूसा, अड़ूसा इसमें सौ ग्राम अड़ूसा मिलाना होगा। अड़ूसे के पत्तियाँ आती है वो भी मिला लें, फूल भी है तो फूल भी मिला सकते हैं। बस अब क्या करनी है कि इसे पका करके आधी कर लेनी है। ये दवा आपकी तैयार हो गई है। इस दवा को आप बॉटल में रख लें आराम से। यूज करने का क्या तरीका है, सिंपल यूज है। हल्का वार्म पानी लेंगे, सौ एम एल, पचास एम एल, जैसा बच्चा है माने छोटा है तो उसमें डालनी है, मात्रा देख ले, ज़्यादा कड़वा ना हो तो उस टाइप से इसको घोल करके और सीधा पिलानी है। आप पिलाइए, देखिए Immunity विकसित होती है कि नहीं, बिल्ड होती है कि नहीं, आप बचे रहोगे। और फास्ट फास्ट तो ऐसा काम करेगा कि आप सोच नहीं सकते हो, करके देखें। तो दोस्तों ये मैं आपको, अगर कोई वैक्सीनेशन उनकी साइड इफेक्ट से आपको इसको बचा लेगी। अगर विशेष आपको दिक्कत हो रही है किन्हीं को ऐसा, तो वो हमसे संपर्क करेंगे, मैं उनको बताऊंगा। बहुत सा रास्ता है दोस्त, हम और आप मिलके कुछ तो ज़रूर करना है, करूंगा भी। तो अपनाएं इसे, ये आपको बचाएगी। और दूसरा मैं एक शॉर्ट तरीका बताता हूँ इससे बचने का तरीका क्या-क्या हो सकती है। जैसे ज्यों आपको कुछ लक्षण होती है सर्दी जुकाम के, तो सबसे पहले क्या करें, अपने आप को ठंडा गर्म से बचा लें। यानी तेज़ धूप में जाकर के ठंडे में नहीं आना, ठंडे से तेज़ धूप में आना, फ्रिज के पानी पी करके इस, इस टाइप से आप ना करेंगे, इससे बचेंगे। और घर में जो चावल बनती है उसे पहले बंद कर दें, चावल ना खाएं, चावल इसमें बंद कर देंगे। और ठंड के वस्तु अगर रहेगी, ठंडी के बहुत सारे वस्तु भी इस्तेमाल नहीं करनी, क्योंकि फीवर जब देखेंगे फीवर तेज़ी से बढ़ने लगती है तो आपको क्या करनी है, उसका सिंपल सा उपाय है, आठ नौ पत्ते श्यामा तुलसी का ले लें। श्यामा तुलसी ना मिले तो किसी भी तुलसी को ले सकते हैं, जो आपको तुलसी दिखता है कि भाई ये तुलसी है, आप डाल लो। एक छोटी पीपली आप इसमें डाल लेंगे, सिंपल सी बात है। और चार काली मिर्च और एक दालचीनी का टुकड़ा, बस, ज़्यादा कुछ नहीं। अभी गर्मी का भी मौसम है, ज़्यादा डालेंगे तो ज़्यादा हीट भी होगा। तो इसे क्या करें, पका लें। पकाने के बाद थोड़ी सी इसमें शहद मिला लें, हाँ, और इसमें थोड़ी सी हल्दी भी डाल देंगे, बस ये तैयार हो गया आपके लिए। अब आपको ज़्यादा फीवर तेज़ हो रही है तो पट्टे रख लें। पट्टे का तो पहले से भी चलता आ रहा है, सर पे एक पट्टे भिंगा के रख सकते हैं। कभी कभी ज़्यादा दिक्कत हो तो आप तो यहाँ भी, यहाँ यहाँ दो तरह पट्टे रख सकते हैं, ये भी काम करते हैं। यहाँ पे वो भिंगा के इस टाइप से बांध दो, यहाँ पे बांध दो, यहाँ लगा दो, पेट पे लगा दो और दोनों पैर में इस टाइप से समेट दो और एक दो तीन बार पिला दो, ठीक हो जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको सर दर्द दे रही है तो मैंने तो बताया था पहले, वो छोटा डॉक्टर, यानी जहाँ पे सत अजवाइन, सत पुदीना, और सॉरी सत पुदीना, सत अजवाइन और भीमसेनी कपूर और इसमें लौंग की तेल और नीलगिरी का, उसे थोड़ा सी दो बूंद सर पे लगा लेंगे, अच्छा रहेगा। उससे भाप भी ले सकते हैं, वो भी आपको क्लियर कर देगा लंग्स में। मैंने ये भी बताया था कि वो घी में मिक्स करके पूरे वो बॉडी पे मसाज भी कर सकते हैं, बहुत बढ़िया आपको काम करेगी। तो इस टाइप से आप कर सकते हैं, आप बच सकते हैं अपने आप को, परिवार को बचा सकते हैं। तो दोस्तों मेरा ये कहना है कि आप सुरक्षित रह सकते हैं। आपके घर में बहुत, अब जैसे बहुत लोग होते हैं कि जिनकी वीकनेस आती है, कहते हैं कि सर कमजोरी आ जाती है, इससे कैसे बचेंगे, कमजोरी को कैसे दूर करेंगे। कमजोरी दूर करने के लिए दो काम कर सकते हैं। एक तो क्या करें, दस बारह मुनक्के ले लें, एक चम्मच सौंफ ले लें, हाफ टी स्पून उस पर जीरा डाल लें और उसमें बड़ी इलायची, हाफ या हाफ से एक बड़ी इलायची डाल सकते हैं, डाल करके और इसे पका लें। जब ये पक, यानी इसका भी एक तरह से काढ़ा टाइप के बना लें, चाहे तो विशेष रूप से अंजीर डाल सकते हैं, चार पांच बादाम डाल सकते हैं, अखरोट डाल सकते हैं, ये सब डाल करके इसको पका लें। पकाने के बाद बगल में अगर आपको सुविधा हो तो पिस्ता, दस फ्राई पिस्ता ले लें साथ में, एक एक पिस्ता को खाया जाए और इसको सिप सिप करके पिए तो देखिए आपको ताकत आएगी। दूसरा क्या करना है आपको, आप पाँच छः लहसुन के कली ले लें, उसको बारीकी काट लें और उसमें दो तीन छेड़े डाल दें, छेड़े और ये डाल लें और एक दो खजूर भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसे पकाएंगे, पकाने और साथ में क्या करेंगे, एक चुटकी थोड़ा सा इसमें जाफ़रान यानी केसर डाल दें, केसर डाल करके इसको पका लें। एक अलग आपका काढ़ा तैयार हो गया, एक ये ले, एक ये ले, बस आपकी वीकनेस चली जाएगी। और मैंने सब कुछ मैकेनिज्म बताया ही। तो दोस्तों मैं अपने आप को बचा सकता हूँ, आपके आयुर्वेद में बहुत ताकत है, बहुत ताकत है। आप ये भ्रम में नहीं रहो कि आयुर्वेद लेट काम करती है। आज मैंने बहुत ऐसे एग्जाम्पल बनाया हूँ जो फास्ट काम करती है। दोस्तों जो भी वीडियो जैसे होता है ना कि सब कुछ छुपा के बताया जाता है कि भाई रूम में कर लिए, पता नहीं देखा, पता नहीं उसको भाड़ा पे खरीद के ले आए, कैसे लाए। नहीं दोस्त, मैं नहीं करने वाला हूँ। मैं जितने सक्सेस स्टोरी बनाऊँगा, जो भी बनेंगे, उनसे मैं लाइव बात करूँगा, लाइव आके बात करूँगा। जानो भाई दोस्त, नहीं कर पाऊँगा फिर से उसको अपने ट्रायल पर लूँगा, फिर से उससे बात करूँगा, पता नहीं हो सकता है कि वो सही से मुझे बताया नहीं, कोई चीज़ हम समझ नहीं पाए। मैंने देखिए, ये तो मेरा एक टॉपिक था वायरस के बारे में, ये समाप्त हुआ। मैं अब थोड़ा सा बता देता हूँ कि लोग को कहाँ कहाँ भ्रम होती है। देखिए दोस्त, सबसे पहले बहुत ऐसे सामग्री है जो आपको रियल नहीं मिल पा रही है। बहुत अफसोस होती है कि मैंने इतना मेहनत से इनको ये चीज़ बताया और अगला डुप्लीकेट दिया, बेचारे खा रहे हैं। अब चालू चालू सिस्टम आप देखिए ना, दुकानदार लोग कहते हैं यार चालू है, चालू का मतलब समझिए ना कि वैसी है, केवल आपको दिख रहा है कि ये चीज़ है, लेकिन वो रहेगा नहीं तो काम नहीं करेगी। तो इससे बचने के लिए तो मैं आरोग्य तत्व संस्था का निर्माण किया हूँ। सारे जड़ी बूटी को इकट्ठा कर लो। मैंने गुरुकुल का निर्माण करने में उसमें कहाँ क्या मिलेगा आपको? मैं थोड़े कि एक बिल्डिंग बना लिया बहुत सुंदर सा और सारा कुछ होगा, नहीं। हमें ज़मीन चाहिए, एक क्षेत्र चाहिए जहाँ पे हजारों हजार जड़ी बूटी मिले ओरिजिनल बेस पे, उनकी छिलका के यूज कर सकते हैं, उनकी पत्ती का यूज कर सकते हैं, उनके स्वरस की यूज कर सकते हैं, इतनी सा उनकी क्वाथ बना सकते हैं। आप देखो ना, मैं दिखाऊंगा कला, यानी आपके बड़े बड़े मेडिकल जब बोलेंगे यार मैं कुछ नहीं कर सकता, वहाँ पे वो साबित होगी आयुर्वेद, मैं नहीं, रियल आयुर्वेद काम करेगी और आप ठीक होंगे, विश्वास रखिए। ये आप लोग को लगता होगा पंकज जी घमंड की कोई बात नहीं है। आप देख लो पुराने ज़माने से आयुर्वेद बहुत ही, लेकिन इसे कमज़ोर किया गया रियल में। तो मैं क्रांति तो लाया, पहले भी आज से चार पाँच महीना बोला था कि मैं क्रांति लाने वाला था, लेकिन बीच में बहुत सारे पेशेंट के लोड भी वगैरह पड़े, अभी भी हैं, तो काम हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमें क्रांति करनी है ज़िंदगी में। क्या अरे क्या करूँगा, अगर मान लिया आप समझिए पेशेंट मेरे साथ जुड़ते जा रहे हैं, पैसा दिए जा रहे हैं, लिए जा रहा हूँ उनको, भाई ये कर लो वो कर लो, किए जा रहा हूँ, लोग ठीक भी हो रहे हैं, चलो ये मानवता हित के लिए हो गया। मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ, ना किसी से मिल रहा हूँ, तो मेरी ज़िंदगी कैसी होगी, सिमट जाएगी ना यहाँ पे। मैं वो नहीं चाहता हूँ दोस्तों, मैं चाहता हूँ कि मेरे जैसे बहुत लोग पैदा हो जाएं, बहुत सारे वैद्य बन जाएं। मेरा कहना है मुझे डॉक्टर नहीं वैद्य चाहिए, और वैसा वैद्य जो आज की आधुनिकता के अनुसार काम करे। आज बहुत सारे रिपोर्ट्स वगैरह आते हैं, आप उसको जानोगे तो ना।
मैं तो ये चाहता हूँ कि आपकी रिपोर्ट और मेरा आयुर्वेद दोनों कनेक्टिव हो बात पित्त कब से, कि भाई डब्ल्यूबीसी बढ़ गया तो क्या बढ़ गया आपका, आरबीसी कम हो गया तो आपके कौन सी तासीर कम हो गया, है ना। इस टाइप से सब एसोसिएट है दोस्त, मैंने सबको एसोसिएट कर रखा हूँ। आपकी रिपोर्ट देखता हूँ, ओ मुझे पता है कि कौन सी तासीर चल रही है। मेरा कहना है कि रियल में अगर हम आधुनिकता से आयुर्वेद को एसोसिएट कर ले तो बहुत बड़ी काम हो सकती है। तो हमें डॉक्टर नहीं वैद्य चाहिए, और भारत जगाओ भारत बचाओ। अगर हम भारत को जगा पाएंगे तो भारत को बचा लेंगे और इसे बहुत बड़ा मुकाम भी दे सकते हैं। आयुर्वेद रियल में सर्वश्रेष्ठ है, सभी माने बीमार सभी बीमारी को ठीक करने में सबसे पहला स्थान है ये। लेकिन कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग के चलते सारा प्लान गड़बड़ चल रही है। तो हमें वैसा माहौल पैदा करना है। हमारे बच्चे आज के कितने तेज है, देखो ना छोटे छोटे बच्चे तेज मोबाइल चलाते, आप भी नहीं चला पाओगे। उनको अगर सिखाया जाए तो कुछ भी हो सकती है क्रांति। हमें तो अभी मैंने ये बात बोला ना तो मेरे रोए खड़े हो गए कि एक बच्चा को अगर शुरू से सिखाया जाए इस चीज़ को, जितने उनको हम केमिस्ट्री फिजिक्स केवल पढ़ा पढ़ा करके उनको इतना बोरिंग कर देते हैं पूरे लाइफ में, फिर बाद में लगता है कि यार मैं तो बेरोजगार भी हो गया। नहीं, उत्साह से किया जाए, उनको कम में लगा कि अगर मैं पढ़ूंगा तो अपने कल पेरेंट्स को बचा सकता हूँ, माता पिता सबको मैं सुरक्षित रख सकता हूँ। तो एक हौसला लगेगी उनके मन में कि यार मेरी पढ़ाई व्यर्थ नहीं जाएगी। आज हमारी जो भारत की पढ़ाई है देखो ना, व्यर्थ चली जाती है, अगर आप कुछ नहीं हुए तो आपको रोज़गार भी नहीं मिलती है। तो दोस्त, हम वैसा ही गुरुकुल यानी इंडिया के सबसे टॉप गुरुकुल बनाना है मुझे। मेरा सपना है दुनिया में एक ही सपना है, सबसे टॉप। अगर नाम लिया जाए तो टॉप गुरुकुल में इंडिया का नाम आना चाहिए, आरोग्य तत्व गुरुकुल का, वो आएगा। और कुछ भी हो, मैं वैसा ही गुरुकुल का, मैं पूरा इसे सींच लिया हूँ कि कैसा बनाना है इसकी। तो दोस्त, मैं ये कहना चाहता हूँ कि परंपरागत ढंग से जो पहले से जो वैद्य आए जा रहे हैं, अब एक नुस्खा लिए हुए हैं, वो छुपा करके दवाइयाँ कुछ दिए जा रहे दिए जा रहे हैं, उनके बच्चे भी इसी पे काम कर रहे हैं, उन्होंने विकसित नहीं किया इस चीज़ को। जैसे मैंने बताया कि अगर बवासीर के भाई किन्हीं को ब्लड आ रही है, दर्द हो रही है, बार बार उन्हें मोशन जाना पड़ रहा है, प्रॉब्लम आ रही है, तो वो क्या कहेंगे, सर मुझे बवासीर हो गई।
अब वो वैद्य क्या करेगा, बवासीर का इलाज करेगा, दो महीना तीन महीना ठीक नहीं हो रहे हो, पता चले जाइए भाई दूसरा वैद्य था, फिर आपने गया। ऐसा नहीं होना चाहिए। लक्षण पकड़ा जाए कि चलो भाई जल्दी से आप थोड़ा भी रिपोर्ट करा लो, नाड़ी परीक्षण होगी, बहुत सारा चीज़ है कि हम पकड़ा जाए कि ये जख्म क्यों नहीं सूख रही है बवासीर के, इसका मतलब ये कुछ और है, कहीं कैंसर तो नहीं, तो हम जल्द से इसको रिपोर्ट बना तैयार कर सकते हैं और ठीक कर सकते हैं। तो हमें आधुनिकता में आधुनिक रूप से वैद्य चाहिए, डॉक्टर नहीं। चलो दोस्तों, हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम आते हैं और बहुत सारे टॉपिक पड़े हुए हैं, सारे टॉपिक पे वीडियो बनेंगे। दोस्तों जो भी हो, अभी शुरू शुरू में वीडियो बना रहा हूँ, अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कमेंट कीजिए और इसे बढ़ाइए, लोगों को फॉरवर्ड कीजिए। हमें क्या करना है, आप बढ़ाएंगे आपका भी भला होगा, सबका भला होगा। तो चलिए मैं नेक्स्ट बार मिलता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय आरोग्य तत्व।